हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Winners Education Point पर। दोस्तों, यदि आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि सभी प्रतियोगी परीक्षाओं से संबंधित महत्वपूर्ण कंटेंट आपको हमारे चैनल के माध्यम से लगातार उपलब्ध कराया जाता है। इसके साथ साथ ही आप हमारे मुख्य परीक्षा के नोट्स भी परचेज़ कर सकते हैं। मुख्य परीक्षा के नोट्स परचेज़ करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इंस्टा मोजो की लिंक दी गई है। इंस्टा मोजो की लिंक पर जाकर आप हमारे नोट्स परचेज़ कर सकते हैं। आज हम चर्चा करेंगे मध्य प्रदेश के कुछ current affairs पर, जो कि आपके लिए 2020 की प्रारंभिक परीक्षा के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। तो आप हमारे पूरे वीडियो को ध्यान से देखिए और अगर आपको कुछ भी डाउट हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो आज का जो हमारा पहला फैक्ट है वह है टीकाकरण गतिविधियों को बच्चों के लिए आसान बनाने के लिए मध्य प्रदेश का पहला स्टेट ऑफ आर्ट टीकाकरण केंद्र कहाँ शुरू किया गया है? तो स्टेट ऑफ आर्ट टीकाकरण केंद्र इंदौर में प्रारंभ किया गया है। इसका प्रमुख उद्देश्य क्या है? तो टीकाकरण गतिविधियों को बच्चों के लिए आसान बनाने के लिए इसका प्रारंभ किया गया है। और इसका प्रारंभ कहाँ किया गया है? तो इसका प्रारंभ इंदौर में किया गया है। इसके पश्चात देश का पहला डे केयर सेंटर कहाँ खोला गया है? तो देश का पहला डे केयर सेंटर भोपाल में खोला गया है। उमंग हेल्पलाइन क्या है? तो उमंग हेल्पलाइन आपको ये तीन नंबर में भी महत्वपूर्ण है। अगर आप मुख्य परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो उमंग हेल्पलाइन आपको मुख्य परीक्षा की दृष्टि से भी अत्यंत महत्वपूर्ण है। यह हेल्पलाइन जो है वह 10 से 19 वर्ष तक के आयु के किशोरों के शारीरिक और मानसिक बदलावों के चलते उनमें उत्पन्न होने वाली देह तनाव और जिज्ञासाओं का निराकरण करेगी। तो उमंग हेल्पलाइन जो है वह 10 से 19 वर्ष के आयु के किशोरों के लिए है। इसमें क्या प्रावधान किया गया है? तो शारीरिक और मानसिक बदलावों के चलते किशोरों के मन में जो दैहिक तनाव और जिज्ञासा उत्पन्न होती है उनका निराकरण करने के लिए प्रदेश सरकार के द्वारा उमंग हेल्पलाइन नामक एक पहल की गई है। इसके पश्चात है रिया जैन। तो रिया जैन भोपाल की हैं, इनको प्रसिद्धि किस क्षेत्र में मिली है? तो 2020 में राष्ट्रपति द्वारा बाल शक्ति पुरस्कार 2020 प्रदान किया गया है। इसके पश्चात है हमारा अगला फैक्ट इंस्पायर पोर्टल। आप यहाँ पर इंस्पायर कर लीजिए, एक्सपायर नहीं है वो इंस्पायर है, जिसका संबंध विद्यार्थियों से है और इसमें शासकीय विद्यार्थी, जो भी विद्यार्थी शासकीय स्कूलों में अध्ययनरत हैं उनके लिए विशेष रूप से यह तैयार किया गया है और इसमें यूनिसेफ की सहायता से इसे तैयार किया गया है। इसके पश्चात है भारत का सबसे बड़ा सोलर पार्क, तो शाजापुर, आगरमालवा और नीमच जिला में क्लस्टर स्थापित किया जा रहा है।
अभी जो रीवा में स्थापित किया गया है 750 मेगावाट का, वह एशिया का सबसे बड़ा है और जबकि जो प्रदेश का सबसे बड़ा सोलर पार्क है, वह शाजापुर, आगरा और मालवा ज़िले में, ज़िले के क्लस्टर में स्थापित किया जाएगा। इसके पश्चात प्रदेश की कौन सी नदी अति संकटग्रस्त प्राणियों में आने वाले घड़ियालों की संख्या में पहले नंबर पर है? तो कौन सी नदी है? तो यहाँ पर चंबल नदी है। आप यहाँ पर एडिट कर लीजिए इसको, यहाँ पर चंबल नदी है। चंबल नदी जो है, वह है अति संकटग्रस्त प्राणियों में आने वाले घड़ियालों की संख्या में पहले नंबर पर है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा चंबल नदी। इसके पश्चात है, देश में बीटिंग द रिट्रीट का आयोजन करने वाला एकमात्र प्रदेश कौन सा है? तो बीटिंग द रिट्रीट का आयोजन करने वाला प्रदेश का एकमात्र जो राज्य है, वह देश का एकमात्र जो राज्य है वह मध्य प्रदेश है। और बीटिंग द रिट्रीट का आयोजन कहाँ किया जाता है? तो बीटिंग द रिट्रीट का आयोजन भोपाल में किया जाता है। इसके पश्चात जमुना देवी तितली पार्क कहाँ है? तो जमुना देवी तितली पार्क मांडवगढ़ धार में बनाया गया है। स्वर्गीय पूर्व विपक्ष की नेता जमुना देवी की याद में इसे बनाया गया है। जमुना देवी जी जो हैं वह मध्य प्रदेश की पहली महिला विपक्ष की नेता हैं। इन्हीं की याद में मांडवगढ़ धार में तितली पार्क बनाया गया है। मांडवगढ़ अर्थात मांडू, जिसे हम जॉय ऑफ़ सिटी भी कहते हैं, उसी का नाम मांडवगढ़ भी है। इसके पश्चात है ग्रेसिम उद्योग से प्रदूषित चंबल नदी के पानी की जाँच किस देश में होगी? तो जो चंबल नदी का पानी है वह ग्रेसिम उद्योग उद्योग से प्रदूषित हो रहा है। तो इसके पानी की जाँच के लिए फ्रांस में फ्रांस के पेरिस में जाँच की जाएगी। और दोस्तों, आपको एक महत्वपूर्ण सूचना और उपलब्ध करा दें कि अगर आप 2020 की प्रारंभिक परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं और आप अपनी तैयारी का मूल्यांकन करना चाहते हैं कि आपकी तैयारी का लेवल क्या है तो आप हमारी प्रारंभिक परीक्षा की टेस्ट सीरीज़ को ज्वाइन कर सकते हैं। हमारी जो प्रारंभिक परीक्षा की टेस्ट सीरीज़ है, उसके अंतर्गत मात्र पाँच सौ रुपये में आपको पाँच हज़ार एम सी क्यूज़ करवाए जाएँगे पचास एफ़ एल टीज़ के माध्यम से। तो शीघ्रतिशीघ्र आप हमारी प्रारंभिक परीक्षा की टेस्ट सीरीज़ को भी ज्वाइन कर लीजिए और अपनी तैयारी का मूल्यांकन कर लीजिए कि आपका कौन सा पक्ष वीक है, आपको किस पक्ष में ज़्यादा तैयारी करने की आवश्यकता है। क्योंकि हमारी जो टेस्ट सीरीज़ है, उसमें हमने सभी विषयों से संबंधित जो भी टॉपिक दिए गए हैं सिलेबस के अकॉर्डिंग जितने भी टॉपिक दिए गए हैं, उन सभी के प्रश्नों का समावेश हमने किया है। साथ ही साथ राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं को भी हमने जोड़ा है। मध्य प्रदेश के विशेष current affairs को भी हमारे टेस्ट सीरीज़ में आपको देखने के देखने के लिए मिलेंगे। तो शीघ्रतिशीघ्र आप हमारी प्रारंभिक परीक्षा की टेस्ट सीरीज़ को ज्वाइन कर सकते हैं। प्रारंभिक परीक्षा की टेस्ट सीरीज़ के अंतर्गत सभी कोचिंग संस्थानों से कम शुल्क में हम, हमारे चैनल के माध्यम से आपको प्रारंभिक परीक्षा की टेस्ट सीरीज़ उपलब्ध कराई जा रही है। इसके पश्चात है मध्य प्रदेश सरकार द्वारा सीता मंदिर किस देश में बनवाया गया है?
तो मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा सीता मंदिर श्रीलंका में बनवाया गया है। इसके पश्चात किन दो शहरों में फल और सब्जियों के निर्यात को बढ़ावा देने के लिए पेरिसेबल कमोडिटी हब की स्थापना की जाएगी? तो इंदौर और भोपाल, जो कि मध्य प्रदेश के प्रमुख दो महानगर हैं, उन दो शहरों में फलों और सब्जियों के निर्यात के लिए पेरिसेबल कमोडिटी हब की स्थापना की जा रही है। इसके पश्चात समुदाय आधारित पोषण प्रबंधन लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा है? तो समुदाय आधारित पोषण प्रबंधन लागू करने वाला पहला राज्य जो है वह मध्य प्रदेश है। इसके पश्चात यूनिफाइड रजिस्ट्रेशन कार्ड जारी करने वाला पहला प्रदेश कौन सा है? तो यूनिफाइड रजिस्ट्रेशन कार्ड जा, जारी करने वाला देश का पहला राज्य मध्य प्रदेश है। किस ज़िले में संतरे की फ़ूड प्रोसेसिंग यूनिट स्थापित की जा रही है? तो आगर मालवा ज़िले में, जो कि मध्य प्रदेश का इक्यावनवा जिला है, वहाँ पर संतरे की फ़ूड प्रोसेसिंग यूनिट स्थापित की जा रही है। इसके पश्चात टांटिया भील माइक्रो उद्वहन सिंचाई परियोजना किस ज़िले में है? तो टांटिया भील उद्वहन माइक्रो उद्वहन सिंचाई परियोजना जो है, वह धार ज़िले में है। टांटिया भील जो थे, वह हमारे मध्य प्रदेश के प्रमुख स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थे और इनका जो संबंध है विशेषकर निमाड़ क्षेत्र से है। तो यहाँ पर आपके ये दो फैक्ट भी कवर हो जाते हैं कि टांटिया भील जो थे वह मध्य प्रदेश के एक स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थे और टांटिया भील को रॉबिन हुड की संज्ञा भी दी जाती है। इसके पश्चात है एंटी रैगिंग हेल्पलाइन में दुनिया भर में रैगिंग में मध्य प्रदेश का कौन सा स्थान है? तो एंटी रैगिंग हेल्पलाइन में दुनिया भर में रैगिंग में मध्य प्रदेश का दूसरा स्थान है। इसके पश्चात देश में पहला इन्फेंट्री अर्थात पैदल सेना का म्यूज़ियम कहाँ निर्माण, निर्माणाधीन है? तो देश का पहला इन्फेंट्री पैदल सेना का म्यूज़ियम महू इंदौर में स्थाप निर्माण, निर्माणाधीन है, क्योंकि महू में ही हमारी जो स्वतंत्रता संग्राम से संबंधित है तो महू छावनी में ही उसकी एक शाखा स्थापित है। इसीलिए जो देश का पहला इन्फेंट्री अर्थात पैदल सेना का म्यूज़ियम है, वह महू इंदौर में स्थापित किया जा रहा है। इसके पश्चात देश का पहला तंबाकू फ्री कंट्रोल रूम कहाँ बना? तो देश का पहला तंबाकू फ्री कंट्रोल रूम इंदौर में बनाया गया है। प्रदेश के किस जंक्शन को बाल मित्र स्टेशन बनाए जाने का निर्णय लिया गया है? तो इटारसी जंक्शन को प्रदेश में बाल मित्र स्टेशन के रूप में बनाए जाने का निर्णय लिया गया है। इसके पश्चात किस स्थान पर नक्षत्र वन तैयार किया गया है? तो भोपाल के लहारपुर में नक्षत्र वन तैयार किया गया है। इसका उद्देश्य क्या है? तो नक्षत्र वन तैयार करने का प्रमुख उद्देश्य यह है कि पौधों के महत्व के बारे में लोगों को समझाना इसका एक प्रमुख उद्देश्य है।
भारत का पहला जीआईएस आधार मास्टर जीआईएस आधारित मास्टर प्लान किस देश पर बनाया जाएगा? तो भारत का पहला जीआईएस आधारित मास्टर प्लान जो है वह भोपाल में बनाया जाएगा। इसके पश्चात केंद्र सरकार द्वारा किस राज्य को सुकन्या समृद्धि योजना के क्रियान्वयन में प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो सुकन्या समृद्धि योजना के उचित क्रियान्वयन के लिए मध्य प्रदेश को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। दोस्तों, अगर आपको प्रारंभिक परीक्षा और मुख्य परीक्षा के किसी भी बिंदु के विषय में कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, हमारे चैनल के माध्यम से उसका उचित समाधान किया जाएगा। और अभी जो 2019 की जो मुख्य परीक्षा है उसके लिए डीएसपी आकांक्षा मैडम के द्वारा जो है कॉपियों का मूल्यांकन की विशेष सीरीज लाई गई है, तो आप उसे भी अच्छे से देखिए। और जो भी मुख्य परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए यह बहुत ही लाभकारी है, क्योंकि उसके माध्यम से आपको बताया जा रहा है कि आपको कौन सी गलतियाँ एग्ज़ाम हॉल में नहीं करनी है। तो आप उन सभी वीडियो को देखिए जो आपको दिखाए जा रहे हैं टॉपर्स की कॉपियों के अंतर्गत। तो आप उन सभी वीडियो के द्वारा अपने मूल्यांकन कर सकते हैं और साथ ही साथ जागरूक हो सकते हैं कि आपको परीक्षा हॉल में कौन सी गलतियाँ नहीं करनी हैं। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ अन्य महत्वपूर्ण जानकारियों के साथ।